नमस्कार, मैं ravish kumar. कोर्ट को कौन धमका रहा है? किसके समर्थक सोशल मीडिया पर जजों के बारे में अभद्र टिप्पणियां कर रहे हैं? कानून मंत्री रीट्वीट कर देते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने संविधान को हाईजैक कर लिया है। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर बयान दे देते हैं कि एक जज का माथा ठीक कर देंगे। क्या मुख्यमंत्री जज को नहीं धमका रहे थे? राहुल गांधी के साथ उनकी पार्टी के नेताओं का हुजूम सूरत कोर्ट क्या पहुंचा? bjp यह मुद्दा बनाने लग गई कि राहुल गांधी कोर्ट को डरा धमका रहे हैं। क्या कानून मंत्री हरियाणा के मुख्यमंत्री का यह बयान सुनना चाहेंगे जिसमें वे एक जज का नाम तो नहीं लेते हैं मगर उनकी मानसिक क्षमता पर सवाल उठाते हैं और ठीक कर देने की बात करते हैं?
वो एक, एक जज है, उसके माथे में कुछ गड़बड़ है, तो ठीक करेंगे उसको।
राहुल गांधी विपक्ष के नेता हैं, मगर यहां तो मुख्यमंत्री कहते हुए सुने जा सकते हैं कि एक जज हैं, उसके माथे में गड़बड़ है तो ठीक करेंगे उसको। मुख्यमंत्री जज को ही ठीक करने की बात कर रहे हैं और 24 घंटे बीत जाने के बाद भी कानून मंत्री किरेन रिजिजू का कोई बयान नहीं आता है। क्या उनके अनुसार यह डराना या धमकाना नहीं था? भिवानी में मुख्यमंत्री से पत्रकारों ने नौकरियों पर स्टे को लेकर सवाल पूछा तो मुख्यमंत्री कह गए कि एक जज हैं, उसके माथे में कुछ गड़बड़ है तो ठीक करेंगे उसको। कोर्ट को कौन धमका रहा है, कौन इस्तेमाल कर रहा है, ये सबके सामने है। आप नाम नहीं ले सकते हैं मगर समझ तो सकते ही हैं। पिछले दिनों जब चीफ जस्टिस ने कहा कि सोशल मीडिया में दबाव के डर से काबिल जज भी जमानत नहीं दे पा रहे हैं, hatespeech देने वाले तमाम लोग बेलगाम हुए जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट चीख रहा है कि राज्य उन पर अंकुश नहीं लगा पा रहा है। hatespeech इसलिए दिया जा रहा है कि राज्य नपुंसक हो गया है, समय पर कार्रवाई नहीं हो रही है। अगर एक्शन ही नहीं लेना है तो राज्य की जरूरत ही क्या रह गई है। इस टिप्पणी के बाद सोशल मीडिया पर अभद्र टिप्पणियां होने लगी जजों के बारे में। ये लोग कौन हैं? कानून मंत्री पता करना चाहें तो ज्यादा वक्त नहीं लगेगा, लेकिन मुद्दा बना रहे हैं कि राहुल गांधी कोर्ट को डरा धमका रहे हैं। congress नेता रणदीप सुरजेवाला ने कहा कि मुख्यमंत्री खट्टर को माफी मांगनी चाहिए। तो क्या मुख्यमंत्री ने अपने इस बयान के लिए माफी मांगी है? मुख्यमंत्री ने अपना बयान वापस तो लिया है और खेद जताया है। delhi की एक अदालत के भीतर कन्हैया के साथ मारपीट हुई। क्या कानून मंत्री बताएंगे कि उस मामले में क्या हुआ, कौन डरा रहा था, धमका रहा था? मुद्दे को हल्का बनाया जा रहा है ताकि जमीनी मुद्दों की बात ना हो। सूरत कोर्ट में आज राहुल गांधी ने अपील दायर कर दी। उन्हें स्थायी जमानत मिल गई है और दो साल की सजा पर रोक भी लग गई है। तो क्या उनकी सदस्यता अब बहाल होगी? सजा पर अगली तारीख को सुनवाई होगी।
उसके पहले congress के कई बड़े नेता सूरत पहुंचे। इसे लेकर bjp के नेताओं ने कहना शुरू कर दिया कि इतने लोगों को लेकर rahul gandhi कोर्ट को डराने और धमकाने गए हैं। किसी ने कहा राहुल ड्रामा कर रहे हैं, तो congress के श्रीनिवास बीवी ने एक पुराना वीडियो ट्वीट कर दिया जिसमें दिवंगत अरुण जेटली जब arvindkejriwal के खिलाफ मानहानि का मुकदमा करने पहुंचे थे, तब modi सरकार के कई मंत्री और bjp के नेता पटियाला कोर्ट गए थे। यह 2015 की बात है। लेकिन आज congress के नेताओं का हुजूम सूरत कोर्ट पहुंचा तो bjp ने मुद्दा बनाना शुरू कर दिया कि कोर्ट को डराने धमकाने गए हैं और ड्रामा करने गए हैं। congress ने पूछ दिया कि 2015 में क्या मंत्रियों को लेकर अरुण जेटली कोर्ट डराने धमकाने गए थे?
राहुल जी ने आज जो chief judicial magistrate court Surat ने 23 तारीख को सजा सुनवाई थी और दोषित घोषित किया था, उसके पर अपील दाखिल की गई। अपील के साथ में दो और एप्लीकेशन भी दाखिल की गई। एक एप्लीकेशन थी जो सजा मौकूफी की, दूसरी एप्लीकेशन थी जो दोषित किया गया है उसको मौकूफ करने के लिए, मतलब suspension of sentence and suspension of conviction की दो एप्लीकेशन साथ-साथ अपील के साथ रखी गई थी। ऑर्डिनरी कोर्स में 2 साल की अपील, अ, सजा और जो कन्विक्शन वाली अपील होती है वो एडमिट होती है और सेंटेंस सस्पेंड होता है, जनाम-, अ, जमानत दी जाती है। वो आज हो गया। ऑर्डिनरी कोर्स में जो होना था वो कर दिया गया। अभी जो इस केस में राहुल जी, अ, कन्विक्ट है और वो कन्विक्शन की वजह से राहुल जी का जो सांसद पद है उसको डिस्क्वालिफिकेशन ठहराया गया है, उसके पर स्टे लाने के लिए application for conviction, stay of conviction मतलब दोषित जाहिर किया गया है, उसके पर स्टे लाने के लिए एप्लीकेशन की गई है। उसका एक्सपार्टी एक तरफा सुनावनी नहीं हो सकती, इसलिए नामदार कोर्ट ने नोटिस किया ओरिजिनल कंप्लेनेंट को, मतलब पूर्णेश भाई modi जो कंप्लेनेंट है उसको नोटिस किया और उसको सूचित किया गया है कि आप 10 तारीख तक आपको जो भी जवाब देना है, जो ऑब्जेक्शन लेना है, जो हलफनामा डालना है, जो आप जो करना है वो 10 तारीख के पहले कर दो। 13 तारीख को राहुल जी का कन्विक्शन को सस्पेंड करना है कि नहीं है, राहुल जी को जो दोषित ठहराया गया है उसके पर मनाही हुक्म देना है कि नहीं देना है, उसकी सुनवाई होगी और उसके पर ऑर्डर होगा।
आगे बढ़ने से पहले हम बता दें कि 2015 में arvindkejriwal और उनके चार सहयोगियों ने अरुण जेटली से माफी मांग ली थी। उसके तुरंत बाद अरुण जेटली ने मुकदमा वापस ले लिया।
लेकिन जब bjp rahul gandhi पर कोर्ट को धमकाने का आरोप लगा रही है, तब इस अतीत को क्यों नहीं देखना चाहती? अतीत नहीं दिखाई दे रहा तो कम से कम मनोहर लाल खट्टर के इस बयान को ही देख लेती, जो ज्यादा पुराना नहीं है कि जज का माथा खराब है, उसे ठीक कर देंगे।
वो एक, एक जज है, उसके माथे में कुछ गड़बड़ है, तो ठीक करेंगे उसको।
क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस बयान पर कोई एक्शन तभी नहीं ले सकते थे जब दिया गया? अजीब अजीब दलीलें दी जा रही हैं। जब तक rahul gandhi ने अपील नहीं की थी, तब गृहमंत्री ने कहा कि उन्हें अहंकार हो गया है, इसलिए ऊपरी अदालत में अपील नहीं कर रहे। अब जब सूरत के सत्र न्यायालय में अपील के लिए रवाना हुए तो कानून मंत्री ने कह दिया, जब सजा हो गई तो अपील कोर्ट को डराने धमकाने के लिए नाटक कर रहे हैं, यह ठीक नहीं है। किरेन रिजिजू ने कहा कि congress पार्टी कोर्ट का घेराव कर रही है। क्या नेताओं के साथ अदालत जाना अदालत को धमकाना है, घेराव करना है? कानून मंत्री चाहें तो अपने ही कुछ बयान देख सकते हैं, फिर उस पर विचार कर सकते हैं कि यह धमकाना था या समझाना था। क्या किरेन रिजिजू को यह खबर याद है जब उन्होंने रिटायर्ड जजों के बयान को रीट्वीट कर दिया कि सुप्रीम कोर्ट ने संविधान को हाईजैक कर लिया है? यही नहीं, किरेन रिजिजू ने सरकार के आलोचक रिटायर्ड जजों के बयान को देश विरोधी, एंटी नेशनल कह दिया। तब देश भर के 300 वकीलों ने उन्हें चिट्ठी लिख दी और उनके बयान की निंदा की, कहा कि अपना बयान वापस लीजिए। कानून मंत्री को यह कहना पड़ा है कि सरकार की आलोचना करना देश विरोधी काम नहीं है, यह बताना पड़ता है। क्या कानून मंत्री ने अपना बयान वापस लेकर कोई उदाहरण पेश किया? अब कानून मंत्री कह रहे हैं कि rahul gandhi के साथ अनेक सांसदों या मुख्यमंत्रियों का जाना कोर्ट को धमकाना है। यह कहना कि सुप्रीम कोर्ट ने संविधान को हाईजेक कर लिया है, वो क्या था? bjp ने सुबह से ही ये लाइन ले ली कि इतने नेताओं का जाना कोर्ट को डराना, धमकाना और घेराव करना है।
आज मीडिया के माध्यम से पता चला है और कल से यह न्यूज चल भी रहा है कि rahul gandhi, उनके परिवार के लोग और कुछ मुख्यमंत्री जैसे अशोक गहलोत, भूपेश बघेल जी, उनके परिवार से प्रियंका वाड्रा, ये सारे लोग आज सूरत जा रहे हैं rahul gandhi के साथ और वहाँ पर अपील करने के नाम पर हुड़दंग करने वाले हैं, रास्ता रोको, नौटंकी करो, इस प्रकार का एक माहौल गुजरात में congress पार्टी और rahul gandhi जी का परिवार बनाने वाला है।
किसी लाइन में ड्रामा तो किसी लाइन में धमकाना। अब बताइए ड्रामा कैसे धमकाना हो सकता है? bjp सवालों के जवाब क्यों नहीं देती है कि एक सांसद की सदस्यता फैसला आते ही रद्द कर दी जाती है और फैसला आने के कई हफ्ते तक एक सांसद की सदस्यता बहाल नहीं की जाती है। लक्षद्वीप के सांसद मोहम्मद फैजल की सजा पर जब हाईकोर्ट ने रोक लगा दी, तब उसी तेजी से उनकी सदस्यता बहाल क्यों नहीं की गई जिस तेजी से सूरत कोर्ट का फैसला आने पर राहुल की सदस्यता रद्द कर दी गई। 25 जनवरी को केरल हाई कोर्ट का फैसला आता है और 30 मार्च को सदस्यता बहाल होती है। दो महीने से अधिक समय लग गए। bjp कानून की बात करती है तो बताए कि कानून का यह कौन सा तरीका है कि जब मामला सुप्रीम कोर्ट में सुना जाने वाला था तब उसके ठीक पहले मोहम्मद फैजल की सदस्यता बहाल कर दी जाती है। इस देरी के कारण मोहम्मद फैजल बजट सत्र में हिस्सा नहीं ले सके होंगे। ये और बात है कि 45 लाख करोड़ रुपए का बजट बिना चर्चा के पास हो गया। bjp क्यों बोले जा रही है कि राहुल को अपील करनी चाहिए, राहुल को माफी मांग लेनी चाहिए? वह ये क्यों नहीं बता रही है कि फैसला आने के दो महीने बाद तक मोहम्मद फैजल की सदस्यता बहाल क्यों नहीं की गई और फैसला आने के दिन से ही राहुल की सदस्यता क्यों रद्द कर दी गई? 23 मार्च को chief judicial magistrate H H Verma ने राहुल गांधी को दो साल की सजा और पचास हजार रुपए का जुर्माना सुनाया था। राहुल गांधी को 30 दिनों के लिए अपील का समय भी दिया। राहुल गांधी के साथ आज प्रियंका गांधी, राजस्थान और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भी सूरत पहुंचे। bjp के विधायक पूर्णेश modi के वकील भी सूरत के सेशन कोर्ट में बहस के लिए तैयार थे। राहुल ने कभी नहीं कहा कि अपील नहीं करेंगे। इसके बाद भी bjp ने इसे मुद्दा बनाया कि राहुल गांधी अपील क्यों नहीं कर रहे हैं, अहंकारी हो गए हैं, तो आज उन्होंने अपील दायर कर दी। congress के मीडिया प्रमुख जयराम रमेश का एक ट्वीट आता है। वे कुछ कार्यकर्ताओं के हिरासत में लिए जाने की तस्वीर शेयर करते हैं। कहते हैं कि गुजरात की भाजपा सरकार ने congress नेताओं और कार्यकर्ताओं को सूरत जाने से रोकने के लिए अवैध रूप से गिरफ्तारी की है और इसके समाचार मिल रहे हैं। भाजपा का अलोकतांत्रिक चेहरा बार-बार बेनकाब हो रहा है। congress इन सब हरकतों की निंदा करती है और कार्यकर्ताओं की रिहाई की मांग करती है। लोकसभा में संसद सदस्यों के मकानों को देखने वाली हाउस कमेटी के अध्यक्ष हैं C R Patil. C R Patil BJP के ही सांसद हैं और नवसारी से सांसद हैं। उन्होंने नोटिस जारी किया था कि राहुल गांधी तुगलक लेन स्थित अपने घर खाली कर दें। राहुल ने अपने जवाब में यही कहा कि नोटिस का पालन किया जाएगा।
इसके बाद congress के नेता भी ट्वीट करने लगे। सुप्रीम कोर्ट में छत्तीसगढ़ के एडिशनल एडवोकेट जनरल अशोक बसोया ने ट्वीट कर दिया कि मुरली मनोहर जोशी, लाल कृष्ण आडवाणी और एम एस बिट्टा, मायावती जी और गुलाम नबी आजाद के पास घर हैं, पर समस्या राहुल गांधी जी से है। ये सभी सांसद नहीं हैं, फिर भी इनके पास सरकारी मकान है। लाल कृष्ण आडवाणी के मामले में हम पुरानी रिपोर्ट देख रहे थे। वायर की रिपोर्ट है कि जुलाई 2020 में जब priyankagandhi से एसपीजी सुरक्षा हटा ली गई, तब उनसे सरकारी बंगला खाली करने को कहा गया था, जहां वे उन्नीस सौ संतानवे से रह रही थीं। उस समय एक स्पष्टीकरण आया था कि लाल कृष्ण आडवाणी आजीवन रह सकते हैं। मुरली मनोहर जोशी और लाल कृष्ण आडवाणी 2019 से सांसद नहीं हैं। तो राहुल गांधी की सदस्यता जाने से जुड़ा हुआ मामला azamkhan के मामले को भी सामने लाता है। योगी आदित्यनाथ के मुख्यमंत्री बनने के बाद उन पर 80 से अधिक मुकदमे दायर कर दिए गए। कई साल पुराने केस को निकालकर कोर्ट के सामने लाया गया और मानहानि का केस बनाया गया। उसमें भी 2 साल की सजा हो गई है। इस केस में उन्हें जमानत मिली है। 2019 के एक भाषण को निकालकर hatespeech के मामले में 3 साल की सजा दी गई, जिससे वे चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य हो गए। 2014 में जब azamkhan मंत्री थे, तब अपने सरकारी लेटर पैड पर आरएसएस, bjp और मौलाना सैयद कल्बे जव्वाद नकवी के बारे में पत्र लिख गए, जो राष्ट्रीय अखबारों में छप गया और न्यूज चैनलों ने चला दिया। 2019 में इस पर अल्लामा जमीर नकवी नाम के व्यक्ति ने केस कर दिया। आरोप लगा कि azamkhan ने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और bjp की मानहानि की है। यह केस पत्र लिखने के 5 साल बाद दायर हुआ और 2 महीने तक जुडिशियल मजिस्ट्रेट के यहां लंबित रहा। फिर इसे सांसदों और विधायकों के लिए बनी विशेष अदालत में भेज दिया गया। मार्च 2022 में मानहानि के केस में azamkhan को जमानत मिल गई। bjp ने congress फाइल्स के नाम से एक वीडियो रिपोर्ट जारी किया है। इसमें congress के 70 साल के भ्रष्टाचारों का हिसाब बताया गया है। मगर congress तो 70 साल सत्ता में रही नहीं, 15 साल से ज्यादा तो अकेले bjp के हो चुके होंगे, बाकी दूसरे दलों की सरकारें भी हैं। अब अगर अपना वाला भी हिसाब जोड़ लिया हो तो अलग बात है। क्या यह वीडियो adani मामले पर rahul gandhi के वीडियो का जवाब है? तो इससे बेहतर होता कि bjp adani को लेकर rahul gandhi के लगाए आरोपों का ही जवाब दे देती। adani की हाइफा पोर्ट कंपनी में भारत में तैनात रह चुके इजरायल के पूर्व राजदूत को कार्यकारी निदेशक बनाया गया है। इस खबर को आप कैसे समझेंगे, समझते रहिए। बहुत सी ऐसी चीजें हो रही हैं जिन्हें समझने समझाने का वक्त नहीं, लेकिन इस तरह के बयानों को ऐसे तान दिया जाता है जैसे यही सवाल सबसे जरूरी है।
उसमें भी जो मूल सवाल है उसका कभी जवाब नहीं आता है। bjp ने जो congress फाइल्स बनाई है उसमें दावा किया है कि congress शासनकाल में कोयला खदानों को लेकर घोटाले हुए, लेकिन bjp ने अल जजीरा में छपी इस रिपोर्ट पर कुछ भी नहीं कहा, कम से कम कुछ तो कह देती। हमने एक मार्च के इस वीडियो में अल जजीरा की इस खबर के बारे में बताया था। तब हमने प्रतीकात्मक रूप से इस वीडियो का इस्तेमाल करते हुए कहा था कि रिपोर्टर्स कलेक्टिव के पत्रकार श्री गिरिजेश जलिहल और कुमार संभव की रिपोर्ट बड़े सवाल खड़े कर रही है। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि 2014 में सुप्रीम कोर्ट ने 204 कोयला खदानों को निरस्त कर दिया। ये सभी उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर 2010 के बीच आवंटित किए गए थे। हो यह रहा था कि राज्य सरकार की कंपनियों को खदान मिलता था और वो कंपनियां प्राइवेट कंपनियों को गुप्त ठेके के आधार पर सौंप दिया करती थीं। मुनाफा प्राइवेट कंपनियों की जेब में जा रहा था। इस कड़ी में 2008 में एक कॉन्ट्रैक्ट adani समूह को दे दिया गया, मगर adani समूह का काम चलता रहे इसके लिए modi सरकार नियमों में एक अपवाद के सहारे छूट देती है। रिपोर्टर्स कलेक्टिव ने लिखा है कि उस खदान से adani समूह आज तक 80 मिलियन टन, टन कोयला निकाल चुका है। रिपोर्टर्स ने कई दस्तावेज भी खंगाले, उन्हें इस सवाल का जवाब नहीं मिला कि सरकार ने अकेले adani समूह के लिए यह छूट क्यों दी। bjp को congress फाइल्स में इस बात का जवाब दे देना चाहिए था। नरेंद्र modi की सरकार सत्ता में 10 साल पूरे करने जा रही है। कम से कम 2G मामले में जो भ्रष्टाचार हुआ उसी का पैसा वापस आ जाता और सजा मिल जाती। जिन्होंने जीरो जीरो लगाकर रिपोर्ट दी उस विनोद राय से bjp पूछ लेती कि बाकी के जीरो कहां चले गए। छियासठ करोड़ से अधिक भारतीयों का डेटा चोरी हो गया है। उनके बैंक डिटेल से लेकर उपभोग के आंकड़े उड़ा लिए गए हैं। जनता को अब वापस मुद्दों पर लाना संभव नहीं है। बाईजू और वेदांतु के 18 लाख छात्रों का डेटा उड़ा लिया गया है। ऐप से टैक्सी का इस्तेमाल करने वाले करीब पौने दो लाख से अधिक लोगों के रिकॉर्ड उड़ा लिए गए हैं। छह महानगरों के साढ़े चार लाख कर्मचारियों का डेटा चोरी हुआ है। यही नहीं, तेलंगाना की साइबराबाद पुलिस ने पाया है कि जीएसटी और पैन नंबर का भी डेटा चोरी हुआ है। YouTube, Paytm, PhonePe, Big Basket, Book My Show का डेटा चोरी हुआ है। बैंक, बीमा, सबका डेटा उड़ाया गया है। आपकी कौन सी जानकारी अब किसके पास चली गई है मालूम नहीं, मगर देश ने तय कर लिया है, देखना ही नहीं है। देश का एक हिस्सा दंगों की आग में झुलसा दिया गया है। बहस और बयानों से जिनके घर जले हैं उन्हीं को दंगाई साबित किया जा रहा है। एक देश और है जो इन सबसे दूर शाम को आईपीएल देख रहा है। जियो कंपनी ने प्रेस रिलीज जारी की है कि जियो सिनेमा पर टाटा आईपीएल को एक करोड़ वीडियो व्यूज मिले हैं। औसतन हर मैच को हर दर्शक ने संतावन मिनट देखा है। इससे पता चलता है कि समाज ने अपनी प्राथमिकताएं तय कर ली हैं, बदल ली हैं। नमस्कार, मैं ravish kumar.